उत्राखन के चमोली जनपत में रिशीकुल परवत प्रस्थित है संतान दाइनी सती माता अनुसुया का दिव्य मंदर इस मंदर तक पहुचने के लिए आपको गोपेश्वर नगर से 13 किलोमेटर की वहन यात्रा के बाद मंदल से करीब 5 किलोमेटर की पैदल यात्रा करनी पड़ती है यहां मार्ग में आपको घने जंगल, नदी और जर्नों के साथ हिमालेक शेत्र के प्रवासी पक्षियों के भी दर्शन होते हैं जो इस यात्रा को और भी मनमुहक बना देते हैं धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इसी स्थान पर माता अनुसुया के सतित्वा के प्रभाव से त्रिदेव यानि भ्रह्मा, विश्नु और महेश शिशु रूप में परिवर्तित हुए थे शिशु रूप में होने के बाद जब लंबे समय तक त्रिदेव वापस नहीं लोटे तो माता लक्ष्मी, सरस्वती और पार्वती उनकी होज में निकली और माता अनुसुया से त्रिदेवों को मूल स्वरूप में लोटाने का आगरह किया उनका आगरह सुईकार कर माता अनुसुया ने अपने गर्ब से भगवान ब्रह्मा जी को चंद्रमा, शिवजी को दुर्वासा और भगवान विश्णु जी को दत्तात्रे के रूप में जर्म दिया इसी कारण माता सती अनुसुया विश्व में संतान दाई के रूप में प्रसिद है मंदिर के बारे में यहां भी मान्यता है कि वर्ष में एक बार मार्क शीर्ष की पूर्णिमा को यहां आयुजित होने वाले अनुष्ठान में जो निसंतान दमपती भाग लेते हैं उसे संतान प्राप्ती होती है इसी कारण यहां प्रतिवर्ष आयुजित होने वाले मेले में देश के कोने कोने से बड़ी संख्या में श्रद्धालू पहुंसते हैं माता अनुसुया के आशिरवात से संतान प्राप्ती की आशा रखने वाले भक्त जन यहां आकर अपनी मनों कामना पूर्ण करते हैं और इस पवित्रस्थल की यात्रा से आध्यात्मिक शान्ती प्राप्त करते हैं